हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं TheCommerceTutor. चलिए इस वीडियो में brs के टॉपिक में हम may 2018 में जो क्वेश्चन आया था 10 मार्क्स का पूछा था सीए इंस्टीट्यूट ने फाउंडेशन के एग्जाम में, उसको थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है ना। तो पढ़ेंगे, इसकी डिस्कशन भी जो है हम यहाँ पर करते हुए चलेंगे आगे। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट इन्होंने क्या लिखा है, the bank passbook of account number 5678 of Mrs Rani showed an overdraft of 33,575। तो पासबुक की जो बैलेंस है वो ओवरड्राफ्ट बैलेंस है कितना, 33,575 रुपये। ये क्या डेट क्या है, 31 मार्च 2018, ठीक है। अब क्या क्या रीजंस हैं डिफरेंसेस के वो देख लेते हैं। सबसे पहला देखो, cheque of rupees 1080 credited in the passbook on 28 March being dishonoured is debited again in the passbook on 1 April 2018। There was no entry in the cash book about the dishonour of the cheque until 15 April 2018। अब क्या हुआ, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखना, ये थोड़ा सा क्रिटिकल है, हाँ, एग्जाम में आपको कंफ्यूज कर सकता है। एक चेक था, ठीक है, 1080 का, इसको आपने बैंक में जमा करा दिया था, तो आपने कैश बुक में डिपॉजिट की एंट्री डाल दी होगी 1080 की, और पासबुक में भी देखना यहाँ पर क्रेडिट हो गया था, ठीक है, पासबुक में भी क्रेडिट जो है हो गया था 1000 का, 1080 का। एक्चुअली जब भी कोई चेक डिसऑनर होता है तो बैंक पहले उसको आपके अकाउंट में जमा करवाती है अमाउंट को, उसके बाद फिर अमाउंट को वहां से विड्रॉ करती है, यानी कि पहले क्रेडिट करवा देती है, फिर अमाउंट को वहां से विड्रॉ करती है, यानी कि डेबिट करती है। तो मार्च महीने में हमारा कैशबुक और पासबुक दोनों में 1080 जो है डिपॉजिट आपको दिख रहा था। अब हो गया ये चेक डिसऑनर। अब डिसऑनर की एंट्री जो है बैंक ने पासबुक में कब की, देखो डिसऑनर की जो एंट्री है, यहां लिखता हूं मैं डिसऑनर, बैंक ने पासबुक में की है इसको 1 अप्रैल 2018 को। तो 1080 रुपए जो डिसऑनर की एंट्री हुई है ये बैंक ने किया है 1 अप्रैल 18 को, ठीक है ना, 31 मार्च के बाद किया है। और कैशबुक में इसकी एंट्री कब हुई है 1080 की, ये एंट्री हुई है हमारी 15 अप्रैल 2018 को। तो हम तो मंथली brs बनाते हैं, मार्च के एंड डेट में हमारा कैशबुक में भी डिपॉजिट का एंट्री है, पासबुक में भी डिपॉजिट का एंट्री है, और डिसऑनर की एंट्रीज पासबुक में भी अप्रैल में हुई है और कैशबुक में भी अप्रैल में हुई है। तो मार्च महीने में हमारा इस फर्स्ट पॉइंट के लिए कैशबुक के बैलेंस और पासबुक के बैलेंस में कोई मिसमैच नहीं होगा, क्योंकि दोनों में डिपॉजिट्स दिखाई हुई हैं और डिसऑनर की एंट्री दोनों ही जगह अप्रैल में हुई है, ठीक है। तो इस एंट्री के कारण या इस एक नंबर पॉइंट के कारण आप बोल सकते हो कि हमारा कैशबुक का बैलेंस और पासबुक का बैलेंस में कोई मिसमैच नहीं होगा। तो ये पॉइंट जो है brs में हमको कंसिडर नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए देखो सोल्यूशन भी मैं आपको साथ-साथ दिखाते हुए चलता हूँ। ये मैंने सोल्यूशन यहाँ पर पहले से बना रखा है ताकि थोड़ा सा टाइम सेव हो जाए। यहाँ पर देखो मैंने एक नोट लिया है और नोट में मैंने लिख दिया है कि चेक डिसऑनर एंट्री ऑफ 1080 will not result in a mismatch between balances as per passbook and cashbook, so इसको हम brs में नहीं लेंगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट तो हमारा हो गया। अब दूसरा पॉइंट देखते हैं।
Bankers had credited her account with अट्ठाईस सौ for interest collected by them on her behalf. तो बैंकर्स ने क्या किया है, अट्ठाईस सौ रुपए जो है इसके अकाउंट में डाल दिए मिसेस रानी के इंटरेस्ट के तौर पे। तो हमारा देखो, हम जा रहे हैं पासबुक के बैलेंस से कैशबुक की बैलेंस की तरफ, ठीक है। पासबुक का जो बैलेंस है हमारा वो ज़्यादा हो गया होगा क्योंकि अट्ठाईस सौ रुपए का इंटरेस्ट इसमें जमा हो गया, ठीक है। पर कैशबुक में तो अभी तक इसकी एंट्री नहीं हुई है, ठीक है, तो कैशबुक में माइनस होगा। तो हम क्योंकि पासबुक से कैशबुक की तरफ जा रहे हैं तो हम इसको माइनस करेंगे, ठीक है, लेस करेंगे। लेकिन क्योंकि यहां पर ओवरड्राफ्ट बैलेंस है तो कुछ लोग एक सोल्यूशन फॉलो करते हैं, वहां पर वो लोग क्या करते हैं कि ओवरड्राफ्ट बैलेंस से जब स्टार्ट करते हैं ना, तो जो चीज माइनस होनी चाहिए उसको प्लस करेंगे और जो चीज प्लस होनी चाहिए उसको माइनस करेंगे। तो मैं आपको वो भी बता देता हूं। लेकिन हम अपने मेथड में मैंने आपको क्या सिखाया है कि आप जो चीज प्लस होती है नॉर्मल केस में उसको प्लस ही करना, और जो चीज माइनस होती है नॉर्मल केस में उसको ओवरड्राफ्ट के केस में भी माइनस ही करना। आप जब बैंक रिकॉन्सिलिएशन बनाना स्टार्ट करोगे तो बस यहां पर फिगर जो स्टार्ट करना उसमें आगे एक माइनस का साइन लगा देना। इससे क्या होगा कि जितनी चीजें भी आप ऐड करोगे उसका इफेक्ट नेगेटिव वाला ही आएगा, माइनस वाला ही इफेक्ट आएगा, क्योंकि माइनस के किसी चीज में अगर आप प्लस करते हो तो वो एक्चुअली माइनस वाला ही इफेक्ट आता है। और जो भी चीज आप लेस करोगे तो माइनस के किसी आइटम में आप कोई चीज माइनस करोगे तो माइनस माइनस प्लस का इफेक्ट ही आएगा, ठीक है ना। तो फिर ऐड लेस को सोचने में हमको कंफ्यूजन नहीं होगी। लेकिन अगर आप यहाँ पर माइनस फिगर से स्टार्ट नहीं कर रहे हो, आप इसको प्लस फिगर की तरह से ही स्टार्ट कर रहे हो, तो जो भी चीजें मैं आपको यहाँ पर ऐड बताऊंगा ना वो आपको लेस करनी पड़ेंगी, और जो भी आपको लेस बताऊंगा वो आपको ऐड करनी पड़ेंगी। वैसा भी मैंने सोल्यूशन नीचे बना के रखा है, ये भी मैं आपको बीच बीच में दिखाता हुआ चलूंगा, ठीक है। तो मुझे तो ये तरीका ही जो है सही लगता है, इसमें सोचने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। अब जैसे यहाँ, यहाँ पर मैंने सोच लिया कि अट्ठाईस सौ रुपया जो है हमारा इंटरेस्ट कलेक्ट हुआ है बैंक अकाउंट में, उसके लिए पासबुक का बैलेंस हमारा ज़्यादा है, कैशबुक में ये चीज़ रिकॉर्ड नहीं हुई तो कैशबुक का बैलेंस कम है। अब पासबुक से हम कैशबुक की तरफ मूव कर रहे हैं तो कैशबुक के नीचे जो सिंबल है हमको वो करना है। तो टारगेट बैलेंस कैशबुक है, उसके नीचे माइनस दिख रहा है तो हमको माइनस करना है। तो अट्ठाईस सौ रुपये हमारा BRS में देखो लेस में आपको दिख जाएगा ये वाला interest collected by bank not entered in cashbook अट्ठाईस सौ रुपया, ठीक है, ये भी हो गया। तो ये पॉइंट हमने कर लिया। ओके, अब आगे बढ़ते हैं third point. Out of rupees बीस हजार पांच सौ paid in by Mrs Rani in cash and cheques on thirty first March दो हजार अठारह, cheques amounting to rupees साढ़े सात हजार were collected on seventh April दो हजार अठारह। क्या हुआ, मिसेस रानी ने बीस हजार पांच सौ रुपए के कैश और चेक्स बैंक में जमा कराए थे इकतीस मार्च को, ठीक है, लेकिन उनमें से साढ़े सात हजार के चेक्स कलेक्टेड कब हुए, सेवेंथ अप्रैल दो हजार अठारह को। यानी कि टोटल बीस हजार पांच सौ में से साढ़े सात हजार की रिफ्लेक्शन पासबुक में आई है सेवेंथ अप्रैल दो हजार अठारह को। तो ये किस चीज का केस है, ये केस है cheques deposited but not collected, ठीक है ना। तो साढ़े सात हजार इसके कारण हमारा, हम पासबुक से कैशबुक की तरफ मूव कर रहे हैं, इसके कारण हमारा पासबुक का बैलेंस जो है साढ़े सात हज़ार से कम होगा, कैशबुक में साढ़े सात हज़ार ज़्यादा होगा, क्योंकि साढ़े सात हज़ार तो आपने मार्च के डेट में ही कैशबुक में एंट्री कर लिया होगा डिपॉजिट पर, साढ़े सात हज़ार का डिपॉजिट पासबुक में कब आया, सेवेंथ अप्रैल को, ठीक है ना, brs में ये हमारा ऐड होगा, तो हम साढ़े सात हज़ार रुपये यहाँ पर देखो ऐड में हम ये वाला जो है इसकी बात कर रहे हैं। अच्छा आगे बढ़ते हैं। Out of the cheques amounting to rupees सात हज़ार आठ सौ drawn by her on twenty seventh March दो हज़ार अठारह, a cheque of rupees पच्चीस सौ was encashed on third April. क्या हुआ कि हमने सात हज़ार आठ सौ के चेक्स ड्रॉ किए थे सत्ताईस मार्च दो हज़ार अठारह को, ठीक है, चेक्स ड्रॉ किए थे यानी कि चेक्स इशू किए थे हमने, ओके, और उसमें से एक चेक था पच्चीस सौ का, वो एनकैश कब हुआ, थर्ड अप्रैल दो हज़ार अठारह को। तो ये एक टाइमिंग डिफरेंस है। पच्चीस सौ का चेक ड्रॉ हो गया था सत्ताईस मार्च अठारह को, लेकिन एनकैश हुआ थर्ड अप्रैल, तो इसके कारण हमारा कैश बुक जिस दिन हमने ड्रॉ किया था इस पच्चीस सौ के चेक को, उसी दिन कैश बुक में हमारा माइनस हो गया होगा, लेकिन पासबुक जो है उसमें तो तीन अप्रैल को एनकैश हुआ पच्चीस सौ, तो इकतीस मार्च को तो पच्चीस सौ रुपया ज्यादा बैलेंस होगा ना पासबुक में, तो हम मूव कर रहे हैं पासबुक से कैशबुक की ओर, तो हमको इसको लेस में लिखना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो माइनस में, यहाँ पर cheques issued but not encash में पच्चीस सौ हमने यहाँ लिख रखा है, ओके। अब चलो आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ पॉइंट देखो, banker seem to have given her a wrong credit of rupees पाँच सौ paid in by her in account number eight seven six five and a wrong debit in respect of a cheque of rupees तीन सौ against her account number eight seven six five. तो यहाँ पर दो चीजें बताई गई हैं, क्या हुआ ध्यान से सुनना। देखो ये जो अकाउंट नंबर है ना मिसेस रानी का, जिसका हम रिकॉन्सिलिएशन कर रहे हैं अपने कैशबुक के साथ, ये अकाउंट नंबर ध्यान दो, ये है five six seven eight account number, ठीक है। और यहाँ पर किसी और अकाउंट नंबर की बात की है एट सेवन सिक्स फाइव। अब एक इंसान का बैंक में एक से ज़्यादा अकाउंट हो सकता है, एक बिजनेस का भी बैंक में एक से ज़्यादा अकाउंट हो सकता है। अब क्या किया हमने, पाँच सौ रुपये जमा दिए थे एट सेवन सिक्स फाइव में, अकाउंट नंबर एट सेवन सिक्स फाइव में हमने मिसेस रानी ने पाँच सौ रुपये जमा दिए थे, लेकिन बैंक ने क्या किया, उसको अकाउंट नंबर एट सेवन सिक्स फाइव में क्रेडिट कर दिया। तो इसके लिए क्या हुआ होगा, इसको ए पॉइंट पकड़ लेते हैं। ये पैसा हमने जमा दिया है एट सेवन सिक्स फाइव में, तो कैशबुक में हमारा ये जमा तो रिकॉर्डेड नहीं होगा, तो कैशबुक में तो ये बैलेंस नहीं है डिपॉजिट वाला, पर पासबुक में ये डिपॉजिट का बैलेंस आ गया, तो पासबुक बढ़ा हुआ है पर कैशबुक में ये अमाउंट नहीं है, तो कैशबुक कम है पासबुक से, ओके। तो हमको लेस में लेना होगा, ठीक है ना, क्योंकि हम पासबुक से कैशबुक की तरफ जा रहे हैं। तो देखो यहाँ पर credit given in wrong account by bank जो है लेस में हमने पाँच सौ रुपये ले लिया। अब इसका सेकंड पार्ट में आते हैं और इसको थोड़ा सा मिटा लेता हूँ, ठीक है ना।
देखो यहाँ क्या लिखा है, a wrong debit in respect of a cheque of rupees 300 against her account number 8765। अब क्या हुआ कि एक चेक हमने इशू किया था, वो चेक था 8765 अकाउंट से रिलेटेड चेक था, पर उस चेक का जो अमाउंट है 300 रुपया बैंक ने हमारे 5678 वाले अकाउंट में डेबिट कर दिया। तो पासबुक में गलत डेबिट मतलब पासबुक से एक अमाउंट गलती से काट लिया गया है, माइनस हो गया है, पर कैशबुक में ये अमाउंट माइनस नहीं है, तो कैशबुक में तो ज्यादा बैलेंस होगा, ठीक है ना। तो हमको इसको ऐड में लिखना पड़ेगा, कहाँ, ऐड में। तो देखो wrong account debited with respect to cheques issued, ये वाला यहाँ पर 300 रुपया जो है इसका अमाउंट है, ठीक है। अच्छा, a cheque of rupees 1000 entered in cash book but omitted to be banked on 31 March 2018। क्या हुआ कि एक चेक था 1000 रुपए का, हमने कैश बुक में एंट्री कर दी, लेकिन बैंक में जमा करना ही भूल गए, वो चेक बैंक में जमा करना ही भूल गए। तो कैश बुक में तो हमारा एंट्री करते के साथ बैलेंस बढ़ गया होगा, पर पासबुक में नहीं आया होगा, क्योंकि चेक तो हमने 31 मार्च तक बैंक में जमा ही नहीं किया था, तो पैसे तो पासबुक में आएंगे नहीं, तो पासबुक घटा हुआ है, कैश बुक बढ़ा हुआ है, तो हम ऐड में लिखेंगे इसको, ऐड में लिखेंगे ये वाला cheque collected but not deposited in bank 1000, ठीक है, ये हमने लिख दिया। सातवां पॉइंट देखो क्या है, बिल रिसीवेबल फॉर रुपीज 5200 प्रीवियसली डिसऑनर्ड। प्रीवियसली डिसऑनर्ड नहीं होगा ये, यहाँ पर कुछ गलती लिखी हुई है, यहाँ पर ये प्रीवियसली डिस्काउंटेड होगा, ठीक है, इसको ठीक कर देता हूं। देखो बिल रिसीवेबल फॉर 5200 प्रीवियसली डिस्काउंटेड, डिस्काउंट था 200 रुपया with the bank had been dishonoured but advice was received on 1 April. अब देखो बिल रिसीवेबल का कहानी क्या होता है, जब भी कोई बिल रिसीवेबल हमारा होता है तो जनरली हम बैंक से जब डिस्काउंट कराते हैं ना, तो बैंक हमको ड्यू डेट से पहले पैसा दे देती है। तो इस बिल को 5200 के बिल को हमने डिस्काउंट करवाया था बैंक से, और बैंक ने हमको 200 रुपया डिस्काउंट काट के, बैंक पूरा पैसा हमको थोड़ी देगी, बैंक पैसा हमको पहले दे रही है, इसलिए कुछ चार्जेस तो वो डिडक्ट करेगी, चार्जेस डिडक्ट करके पैसा देगी, पहले पे करने का कुछ चार्जेस। तो बैंक ने हमको 5200 की बिल में 200 रुपया डिस्काउंट काट के 5000 रुपये हमको उस समय दिया था, ठीक है। पर अब जब बिल डिसऑनर हो रहा है, अब जब बिल डिसऑनर हो रहा है तो उसके लिए क्या हो रहा है, बैंक हमको, अ, जो है इस अमाउंट के लिए चार्ज करेगा, जिससे पैसे कलेक्ट करने थे बैंक को 5200, उसने तो पैसे दिए नहीं, तो बिल जो है वो डिसऑनर हो गया। तो अब बैंक किसको पकड़ेगा, हमको, और हमसे कितने पैसे मांगेगा वो, 5000 नहीं 5200 रुपए मांगेगा। तो 5200 रुपए हमसे मांगने हमारे घर थोड़ी आएगा, हमारे अकाउंट से सीधा पैसा काट लेगा। तो बैंक ने हमारे अकाउंट से 5200 रुपए हैं काट लिए, ठीक है। पर इसकी एडवाइस हमको मिली 1 अप्रैल 2018 को, इसके बारे में हमको पता चला 1 अप्रैल 2018 को। तो कैश बुक में तो 1 अप्रैल के बाद ही एंट्री हुई होगी।
तो केस क्या है, पासबुक में तो ये पैसा माइनस हो गया पर कैशबुक में माइनस नहीं हुआ, तो कैशबुक का बैलेंस जो है वो बढ़ा हुआ है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, ऐड, तो यहां पर ऐड में देखो bill discounted now dishonoured but not recorded in cash book 5200, ठीक है, ये हमने कर लिया। आठवां पॉइंट क्या है, a bill of rupees ten thousand was retired paid by the bank under a rebate of rupees one seventy five but the full amount of the bill was credited in the bank column of the cash book. अब बिल रिटायर्ड मतलब क्या, ये भी बताता हूं। यहां पर जो बिल है ना वो बिल पेबल है, हमारा एक बिल्स पेबल था, ठीक है, वो हमने किसी सप्लायर को दिया था बिल्स पेबल एक्सेप्ट करके। अब सप्लायर ने आ, उस पैसे को डिमांड किया होगा तो हमारे बैंक ने उस पैसे को पे कर दिया, हमारे बैंक ने उस पैसे को पे कर दिया, यानी कि एक बिल्स पेबल की पेमेंट कर दी बैंक ने, ठीक है ना, बिल्स पेबल की पेमेंट कर दी बैंक ने, लेकिन पेमेंट करते समय एक सौ पचहत्तर रुपए का रिबेट दिया हमको। अब क्यों दिया, किस लिए दिया यह नहीं पता, पर पेमेंट करते समय हमको एक सौ पचहत्तर रुपए का एक रिबेट दिया, यानी कि बैंक ने हमारे अकाउंट से कितना पैसा काटा होगा बोलो, दस हजार नहीं काटा, एक सौ पचहत्तर रुपए छोड़ दिए उसमें से, तो बैंक ने हमारे अकाउंट से जो पैसा काटा वो होगा नौ हजार आठ सौ पच्चीस रुपए। बैंक ने हमारे अकाउंट से नौ हजार आठ सौ पच्चीस रुपए काटा, लेकिन हमने क्या किया, हमने कैशबुक में जब इस अमाउंट को क्रेडिट साइड में लिखा, क्रेडिट मतलब पेमेंट साइड में, तो उसमें हमने फुल अमाउंट लिख दिया, कैशबुक में हमने दस हजार लिख दिया, ठीक है ना। तो गलती हो गई, गलती होने के कारण कैशबुक में हमने पेमेंट जो है एक सौ पचहत्तर रुपया ज्यादा पेमेंट लिख दिया हमने कैशबुक में, तो इसके कारण हमारा कैशबुक का जो बैलेंस है वो एक सौ पचहत्तर रुपया कम होगा और पासबुक का बैलेंस जो है वो एक सौ पचहत्तर रुपया ज्यादा होगा, ठीक है। तो कैशबुक में हमारा एक सौ पचहत्तर रुपया कम बैलेंस होगा, तो हम पासबुक से कैशबुक की तरफ मूव कर रहे हैं तो हमको माइनस करना पड़ेगा, तो लेस में लिखेंगे, ये देखो rebate on bills payable retired paid not entered in cashbook एक सौ पचहत्तर रुपये, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर लिख दिया है। अब आगे बढ़ते हैं, ये नाइन्थ और लास्ट पॉइंट जो है इसको देखते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मिटा लेता हूं मैं, ओके चलो। Cheque of rupees चौबीस सौ deposited into bank but omitted to be recorded in the cash book was collected by the bank on इकतीस मार्च। एक चेक आपने चौबीस सौ का बैंक में जमा किया था, इकतीस मार्च को वो पैसा आपके पासबुक में आ भी गया था, कलेक्ट हो गया था, लेकिन आपने कैशबुक में रिकॉर्ड ही नहीं किया डिपॉजिट, तो कैशबुक में तो आपका जो है वो पैसा आया नहीं होगा। पासबुक में वो पैसा आ गया, पासबुक का बैलेंस बढ़ गया, पर कैशबुक में आपने रिकॉर्ड ही नहीं किया तो कैशबुक का बैलेंस कम है, तो इसको लेस में लिखेंगे। देखो लेस में कहाँ गया, ये रहा, cheque deposited and credited by the bank not recorded in cash book, ये चौबीस, ठीक है, ये भी हमने लिख दिया। तो इन सारे आइटम्स को एड लेस करने के बाद देखो आपका सत्ताईस हजार नौ सौ पचास रुपया बैलेंस एज पर कैश बुक जो है वो आ जाएगा। अब मैंने आपको बताया कि कुछ लोग इसका उल्टा अप्रोच करते हैं। यहां पर देखो एक चीज जो है बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है ना, ये आपको ट्रू फॉल्स एमसीक्यू में काम आएगा।
होता क्या है कि हमने यहाँ पर नेगेटिव बैलेंस स्टार्ट किया, माइनस। इसके लिए जो भी चीज़ें आपने ऐड की है ना, उसका इफेक्ट एक्चुअली माइनस का ही होगा, उसका इफेक्ट माइनस का ही होगा। देखो मैं बताता हूँ, अगर आप नेगेटिव 33,575 से 14,000 को ऐड करोगे तो आपका आएगा कितना, मैं आपको बताता हूँ। Thirty three five seventy five negative plus कर रहे हो आप 14,000 तो आपका आएगा 19,575। लिख देता हूँ, ठीक है, माइनस उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर आ रहा है। तो अगर आप पॉजिटिव यहाँ पर 33,575 लिखते और उसमें आप क्या करते, माइनस करते, यहाँ पर तो मैंने 14,000 ऐड किया ना, उसमें आप अगर लेस करते 14,000 तो आपका 19,575 ही आता। और वहां पर आप अगर ऐड करते 8,375 रुपए को, तो 19,575 में 8,375 ऐड करने से आपका 27,950 ही आएगा। तो क्योंकि हम एक माइनस फिगर से स्टार्ट कर रहे हैं ना, इसलिए हम ऐड आइटम्स को लेस कर दें और लेस आइटम्स को ऐड कर दें तो चल जाएगा। क्योंकि ओवरड्राफ्ट बैलेंस में क्या होता है कि नॉर्मली जिन चीज़ों को हमको ऐड करना चाहिए उनको हम लेस करते हैं, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट देखो, आपने किसी और टीचर से पढ़ा होगा तो उसने आपको ऐसा सिखाया होगा, इंस्टीट्यूट के मैट से भी अगर आपने किया होगा तो वहां पर यही चीज़ बताई हुई है कि जब भी हमको कभी ओवरड्राफ्ट बैलेंस दी हुई होती है तो हम तो बैलेंस यहाँ पर जब लिखेंगे तो पॉजिटिव ही लिखेंगे। देखो मैं दिखाता हूँ, इंस्टीट्यूट के बुक में अगर सोल्यूशन होता तो कैसा दिया हुआ था, वहां पर ये लोग एक पॉजिटिव फिगर से ही स्टार्ट करते और जो भी आइटम्स हमने यहाँ पर ऐड में लिए हैं, ये देखो चार आइटम्स हैं हमारे 14,000 के, ये हमने ऐड में लिया है, ठीक है ना, इसको इन लोगों ने लेस में लिया है। ये जो चार आइटम्स है 14,000 का, इसको इन्होंने लेस में लिया है, ठीक है। और जो आइटम्स हमने लेस में ली है टोटल 8,375 का, उसको इन लोगों ने ऐड में लिया है 8,375 का। फिर भी रिजल्ट जो है वो सही आया है। वो ऐसा क्यों हो रहा है पता है? क्योंकि इन्होंने पॉजिटिव फिगर से स्टार्ट किया है और हमने क्या किया है, जब स्टार्ट किया तो एक सामने माइनस लगा दिया, इसलिए ऐड और लेस का इफेक्ट उल्टा हो गया। तो आप चाहे इस मेथड से करो या चाहे आप इस मेथड से करो, दोनों ही अलाउड है, दोनों ही एक्सेप्टेबल हैं, आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, ठीक है। लेकिन, लेकिन कभी अगर कोई ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया, इसको थोड़ा सा मैं मिटा के साफ कर देता हूं, अ, कभी अगर कोई ट्रू फॉल्स का क्वेश्चन आपसे पूछ लिया या मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस में आपसे पूछ लिया कि अगर हम बैलेंस एज पर पासबुक का ओवरड्राफ्ट से स्टार्ट कर रहे हैं, मान लो कि हम बैलेंस एज पर पासबुक का ओवरड्राफ्ट से स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये cheques deposited but not collected हमको ऐड करना है कि लेस करना है, मान लो ऐसा एमसीक्यू में पूछ लिया, तो आपको ना वहां पर लेस ही लिखना पड़ेगा। यहां पर देखो ये वाले मेथड से वो लोग एज्यूम करता है कि आप ये मेथड से इसको सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। तो यहां पर हमने balance as per passbook overdraft से स्टार्ट किया है, यहां पर हमने प्लस फिगर ही लिखा है।
तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, cheques issued but not encashed को हम ऐड कर रहे हैं। तो ये चीज जब आपको एमसीक्यू या ट्रू फॉल्स में लिखनी होगी तो आपको ऐड ही ऑप्शन में लिखना होगा। वहां पर अगर आपने लेस ऑप्शन लिख दिया, जैसे कि यहाँ पर हमने लेस किया था cheques issued but not encashed, अगर आपने लेस लिख दिया तो इंस्टीट्यूट मार्क्स काट देगा, क्योंकि इंस्टीट्यूट ये एज्यूम नहीं कर रहा है कि आपने माइनस फिगर से स्टार्ट किया है, इंस्टीट्यूट ये एज्यूम कर रहा है कि आपने प्लस फिगर से स्टार्ट किया है। तो उस हिसाब से आपको क्या चीज ऐड करनी चाहिए, क्या लेस करनी चाहिए, वो आपसे वो पूछ रहा है। तो इस बात का आप बहुत ध्यान रखना। आपको मैंने ये मेथड माइनस से स्टार्ट करने वाला इसलिए सिखाया ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ही ना हो कि किस आइटम को ऐड करना है या लेस करना है। लेकिन अगर आप कंफर्टेबल हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप कंफर्टेबल हैं तो फिर आप चाहो तो इस मेथड से कर सकते हो। वैसे ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, अगर आपको पता रहेगा कि किसको ऐड करना है किसको लेस करना है तो आप उसका उल्टा कर लोगे। लेकिन कभी-कभी सोचने में दिक्कत हो जाती है, सिली मिस्टेक्स हो जाती है, इसलिए मैंने आपको ये मेथड सिखा रखा है। अगर आपको क्वेश्चन बोलता है brs बनाने के लिए तो आप ऐसे कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर ट्रू फॉल्स में पूछता है कि किस चीज को ऐड करना है किस चीज को लेस करना है, या एमसीक्यू में पूछ लेता है, तो फिर आपका ये जो है ये ऐसे होगा, ठीक है ना। यही वाला आपको अप्रोच फॉलो करना होगा। तो बस इतना ही बताना था मुझे। ये may 2018 का जो क्वेश्चन था ये काफ़ी अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं, वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। अगले वीडियो में हम दूसरे साल के क्वेश्चंस को भी देखेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।